अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज की वीडियो के अंदर जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे that is communicable disease. तो ये आपकी सेकंड वीडियो होगी on the short listing of the communicable disease. तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चे इस चैप्टर को कम्प्लीटली छोड़ देते हैं, तो आपने कभी भी चैप्टर को कम्प्लीटली नहीं छोड़ना। आपने ये शॉर्ट लिस्टिंग को ज़रूर सुनना है, आपने उससे अपने शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, चीज़ों को हाईलाइट करना है। आपको बाद में ऑस्पी वाइवा में भी ये हेल्पफुल होगा। तो आज जो हम डिजीज़ पढ़ने लगे हैं that is TB, जो आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है, that is also known as phthisis, और इसको ग्रेट वाइट प्लेग भी कहते हैं, इसको captain of the man of death भी कहते हैं। तो आपने इसके डिफरेंट नेम्स भी याद रखने हैं, कई बार एमसीक्यू वगैरह में आपसे पूछे जा सकते हैं। अब क्लिनिकल फीचर्स में क्या आता है, first of all we have the night sweats, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके सिनेरियो में आता होता है। नाइट स्वेट्स, वेट लॉस, आपकी लंग की कैविटेशन, कफ, ठीक हो गया। साथ ही आपके जो प्री डिस्पोजिंग फैक्टर्स होते हैं उसके अंदर हमारे पास सबसे पहले आ जाता है जी poverty. Poverty is one of the major cause of TB. Then overcrowding, large families, आपके पास लैक ऑफ एजुकेशन है, मैल न्यूट्रिशन है and low socio economic status है। तो these are the main causes या प्री डिस्पोजिंग फैक्टर्स। उसके बाद हमारे पास इसकी कुछ टाइप्स आ जाती हैं। तो हमारे पास पल्मोनरी है और एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी है, ठीक है जी। जो पल्मोनरी होती है वो कॉमनली आपके लंग्स में है और एक्स्ट्रा पल्मोनरी में आपके जॉइंट्स आ जाते हैं, बोन्स आ जाती हैं, जेनाटो यूरिनरी ट्रैक आ जाता है, मेनिंजीज आ जाती हैं, लिम्फ नोड्स की इन्वॉल्वमेंट आ जाती है। इनकी पैथोजेनिसिटी बहुत हायर होती है और इसको बैरोमीटर ऑफ सोशल वेलफेयर से चेक करते हैं, ठीक हो गया। हमें बताता है कि इसकी हाई पैथोजेनिसिटी है। फर्दर हम डिस्कस करते हैं जी इनकी प्रिवेंशन, जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यही आपके फिंगर टिप्स पर होनी चाहिए। तो आपके पास सबसे पहले आती है जी प्राइमरी प्रिवेंशन। प्राइमरी के अंदर we have the health promotion, जिसके अंदर आपकी में वही पॉइंट्स आएंगे। अगेन आपकी हेल्थ एजुकेशन होनी चाहिए, कम्युनिटी काउंसलिंग करनी चाहिए, इन्वायरमेंटल मॉडिफिकेशन करवानी है एंड साथ ही आपने personal and hygienic sanitary measures को इम्प्रूव करना है। नेक्स्ट आपके पास आ जाता है जी स्पेसिफिक प्रोटेक्शन। तो स्पेसिफिक प्रोटेक्शन के अंदर आपने वैक्सीनेशन करनी होती है। अब इसके अंदर जो वैक्सीनेशन आती है that is BCG की वैक्सीन, तो वो आपके पास लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन है जो आप 0.05 एम एल देते हैं intradermally over the right deltoid, और ये बर्थ के टाइम पर अगर दें तो zero point five, zero point one M L दी जाती है, और अगर वन मंथ पे दें तो ये लीव कर देती है वहाँ पर एक स्कार को, ठीक हो गया। उसके बाद हमारे पास आ जाता है कि आपने इम्यूनाइजेशन कर ली बीसीजी की लाइव अटेन्यूएटेड। उसके बाद बी, बीसीजी की जो वैक्सीन होती है can give asymptomatic HIV patient but not to symptomatic HIV patient. तो आपसे कई बार सिनेरियो में पूछ लिया जाता है कि जो आपकी बीसीजी की वैक्सीन है वो एचआईवी के पेशेंट को दे सकते हैं, तो आपने बताना है कि जो एसिम्टोमेटिक पेशेंट है उसको आप ए बीसीजी की वैक्सीन दे सकते हैं एंड आपके पास जो सिम्टोमेटिक है उसको आपने नहीं देनी। इसके कॉमनेस्ट साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं वैक्सीन के, तो आपके पास लिम्फेडाइटिस हो जाता है, ऑस्टियोमाइलाइटिस हो जाता है, ulceration at site of vaccination हो जाती है।
साथ ही साथ जिन पेशेंट को स्किन डिजीज़ हो या वो इम्यून डेफिशिएंट हो तो उनको भी हम बीसीजी वगैरह की वैक्सीन नहीं देते। ठीक है जी, आइसोनाइजिड वगैरह भी हम ड्रग को इस्तेमाल कर सकते हैं, it's a cheap and non toxic drug. उसके बाद आ जाती है जी आपके पास सेकेंडरी प्रिवेंशन। तो सेकेंडरी प्रिवेंशन के अंदर हमने अर्ली डायग्नोसिस करना होता है। तो अर्ली डायग्नोसिस आप कैसे कर सकते हैं, बेस्ट स्ट्रेटजी जो डब्ल्यू एच ओ ने बताई है that is sputum का कल्चर करा लेंगे, मॉन्टॉक्स टेस्ट करा लेंगे, that is so important. आपसे कई बार ये एमसीक्यू में पूछा जाता है कि मॉन्टॉक्स टेस्ट हम कौन सी डिजीज़ में कराते हैं, तो that is TB. ठीक हो गया। जैसे कि हमारे पास शिक टेस्ट वो पूछते हैं तो वो आप डिफ्थेरिया में कराते हैं। तो इस तरह के छोटे छोटे पॉइंट्स आपने ज़रूर याद रखने हैं। कॉप्लिक स्पॉट्स जो हैं वो कौन सी डिजीज़ में बनते हैं, तो वो आपके पास मीजल्स में बनते हैं। तो इस तरह के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आपने ज़रूर याद रखना है। और साथ ही हम एक्सरे भी करा सकते हैं क्योंकि लंग्स की कैविटेशन हो जाती है और गोल्ड स्टैंडर्ड जो आपके पास है that is sputum culture. उसके बाद हमारे पास आ जाता है कि हम प्रॉम्प्ट ट्रीटमेंट करते हैं। प्रॉम्प्ट ट्रीटमेंट में हमने ड्रग्स देनी होती हैं, तो फर्स्ट लाइन ड्रग्स जो आपके पास आती हैं that is isoniazid, rifampicin, ethambutol, ठीक है जी, पायराजाइनामिड, उसके बाद स्ट्रेप्टोमाइसिन है। सेकंड लाइन ड्रग्स के अंदर आपके पास आ जाती है जी जिथ्रोमाइसिन, आपके पास क्लैरिथ्रोमाइसिन है, एमिकेसिन है, कैनामाइसिन है, ओफ्लॉक्सासिन है, सिप्रोफ्लॉक्सासिन है, कैप्रोमाइसिन है और साइक्लोसिरीन है। तो ये आपके पास डिफरेंट ड्रग्स आ जाती हैं, आपने इनको ज़रूर याद रखना है। कुछ ड्रग्स को आपने याद रख लेना है, दो तीन नाम आपको एटलीस्ट आने चाहिए। ये आपने अपनी फार्मा में पढ़े होंगे तो अभी आपको अच्छे नाम याद होंगे, तो आपने कोई भी लिख लेने हैं। फर्दर आपके पास आ जाती है जी टर्शरी ट्रीटमेंट, टर्शरी प्रिवेंशन। तो उसके अंदर आपने क्या करना है, रिहेबिलिटेशन करनी है, होती है, आपने उसको आइसोलेट कर लेना है, आपने उसकी ऑक्यूपेशन को चेंज करना है, उसका कोई ऐसा इन्वायरमेंट है जहाँ पर उसको कोई इरिटेटिंग इन्वायरमेंट है तो उसको रिड्यूस करना है, वर्किंग आवर्स को कम करना है और सिलेक्टिव एम्प्लॉयमेंट देनी है। ठीक हो गया। तो ये आपका हो जाता है जी treatment of the TB. Further जो हमारे पास नेक्स्ट डिजीज़ आती है that is chicken pox. Chicken pox भी आपके पास इंपॉर्टेंट है, कई बार सिनेरियो आ जाता है तो आपने इसको याद रखना है। रैश जो होते हैं वो सेंट्रीपीटल होते हैं। आपके पास चिकन पॉक्स के अंदर सेंट्रीपीटल है और आपके पास स्मॉल पॉक्स के अंदर सेंट्रीफ्यूगल है। अब आपको ये कैसे याद रहेगा, जो आपके पास चिकन और पॉक्स है ना उसमें सी पी आता है और आपका जो सेंट्रीपीटल है वो भी सी पी है, सेंट्रीपीटल चिकन पॉक्स। तो आपने इस तरह से इसको याद रखना है, ये आपको हेल्पफुल होगा। साथ ही हम देख लेते हैं कि जी रैश आपके पास सेंट्रीपीटल हैं तो स्टार्ट होते हैं ट्रंक से और स्प्रेड करते हैं फ्रिक्वेंटली आपके एक्सिला की तरफ, then आपकी पाल्म्स एंड सोल की तरफ। ठीक हो गया। रैश जो होते हैं वो सुपरफिशियल होते हैं, यूनिलॉक्यूलर हो सकते हैं इन डिफरेंट स्टेजेस। ठीक है, इन्फ्लामेशन हो जाती है around the vesicles, temperature rise कर जाता है रैश का। ठीक है, कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं जैसे कि आपके पास राइस सिंड्रोम वगैरह हो सकता है जिसके अंदर आपके पास इंसेफेलोपैथी हो सकती है, फैटी डीजनरेशन हो सकती है या आपके पास कोई कंजेनिटल एनामलीज भी हो सकती हैं।
फर्दर आपके पास आ जाती है जी प्रिवेंशन। प्रिवेंशन अगेन आपके पास सबसे पहले प्राइमरी प्रिवेंशन, प्राइमरी के अंदर हेल्थ प्रमोशन। आपने हेल्थ प्रमोशन किस तरह से करनी है, हेल्थ एजुकेशन देनी है, कम्युनिटी को काउंसल करना है, अवेयरनेस देनी है, इन्वायरमेंटल मॉडिफिकेशंस करवानी है, आपने personal sanitary and hygienic measures को अ, अ, बेहतर करना है। उसके बाद जी आपके पास आ जाती है second that is specific protection, जिसके अंदर आपने वैक्सीन देनी होती है। इसमें आपने इम्यूनाइजेशन करनी है by the live attenuated vaccine, जिसके अंदर एम एम आर वी आ जाती है, जो ट्वेल्व टू फिफ्टीन मंथ पे देते हैं। साथ ही आप टेट्रासाइक्लिन वगैरह भी दे सकते हैं to prevent the secondary infection. ठीक हो गया। साथ ही आपके पास आ जाती है जी सेकेंडरी प्रिवेंशन। सेकेंडरी में अर्ली डायग्नोसिस है। अर्ली डायग्नोसिस जो है आपको फिजिकल एग्जामिनेशन से भी पता चल जाएगा और आप फीवर वगैरह चेक करके, रैश और स्किन लीजन्स चेक करके भी इसको डायग्नोज कर सकते हैं। उसके बाद जी आपके पास आ जाता है जी प्रॉम्प्ट ट्रीटमेंट, जिसके अंदर आपने ड्रग्स देनी होती है, मेडिकेशंस देनी होती हैं। तो आप पेन को रिड्यूस करने के लिए एनाल्जेसिक्स दे देंगे और चिकन पॉक्स आपके पास किसी वायरल की वजह से होता है तो हम एंटीवायरल ड्रग्स दे देंगे। ठीक हो गया। हम पॉक्स वायरस की वजह से आपके पास चिकन पॉक्स कॉज होता है तो हम एंटीवायरल ड्रग देंगे। अगर एंटीवायरल ड्रग काम नहीं करती तो हम एंटीबायोटिक्स भी दे सकते हैं। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। उसके बाद आपके पास आ जाती है जी टर्शरी प्रिवेंशन, जो आपने टर्शरी प्रिवेंशन में रिहेबिलिएशन करनी है, आपने उसका एनवायरनमेंट बेहतर करना है। उसके बाद आपने आइसोलेशन करनी है फॉर the six days, जब तक वो ठीक नहीं हो जाता तब तक आपने पेशेंट को आइसोलेट करके रखना है। साथ ही हमारे पास आ जाता है जी स्मॉल पॉक्स। स्मॉल पॉक्स आपका जैसे मैंने बताया कि चिकन पॉक्स में सेंट्रीपिटल, स्मॉल पॉक्स में आपके पास सेंट्रीफ्यूगल रैशेज होंगे, जो आपके पास एक्सिला जो होगा यूजुअली वहाँ पे नहीं, जबकि आपके ठीक है पाल्म्स और सोल्स वगैरह पे फ्रिक्वेंटली इन्वॉल्व करेंगे। साथ ही जो आपका रैश होंगे वो डीप होंगे और मल्टी लॉक्यूलर होंगे, जबकि आपका जो चिकन पॉक्स था उसमें यूनिलॉक्यूलर थे। ठीक हो गया। उसके बाद आपका जो एरिया ऑफ इन्फ्लामेशन है उसके गिर्द जो है वेसिकल्स के गिर्द inflammation, no area of inflammation round the vesicle, जबकि आपका स्मॉल, अ, चिकन पॉक्स के गिर्द एरिया ऑफ इन्फ्लामेशन जो था अराउंड वेसिकल मौजूद था। Fever subsides with appearance of rash but may rise again in pustular stage. आपके पास सबसे पहले फीवर होगा, उसके बाद जब रैश अपीयर होंगे तो फीवर सबसाइड कर जाएगा। ठीक है, जबकि आपके चिकन पॉक्स में फीवर रहना था। अब आपके पास आ जाती है जी इसकी प्रिवेंशन किस तरह से करनी है, तो आपके पास आती है प्राइमरी प्रिवेंशन, जिसमें हमारे पास सबसे पहले आ जाता है जी health promotion. Health promotion again आपके पास हेल्थ एजुकेशन देनी है, कम्युनिटी काउंसलिंग करनी है, इन्वायरमेंटल मॉडिफिकेशन स्पेसिफिकली आपने कौन सी करनी है, personal sanitary and hygienic measures. उसके बाद आपके पास आ जाती है जी स्पेसिफिक प्रोटेक्शन, जिसमें आपने वैक्सीन और इम्यूनाइजेशन करनी होती है। आपके पास इम्यूनाइजेशन और वैक्सीन आ जाएगा और कीमोप्रोफिलैक्सिस आ जाएगा।
थर्डली आपके पास आ जाता है जी सेकेंडरी प्रिवेंशन। सेकेंडरी प्रिवेंशन में आपके पास अर्ली डायग्नोसिस है जो आप फीवर से चेक कर लेंगे, जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन से चेक कर लेंगे, और साथ ही आप देखेंगे कि सेंट्रीफ्यूगल रैश है या सेंट्रीपीटल रैश है, तो आप डिफ्रेंशिएट कर लेंगे between the chicken pox and the small pox. उसके बाद और एरिया ऑफ इन्फ्लामेशन भी आप देखेंगे, अगर एरिया ऑफ इन्फ्लामेशन प्रेजेंट है तो these are chicken pox, और अगर एरिया ऑफ इन्फ्लामेशन नहीं प्रेजेंट तो आपके पास स्मॉल पॉक्स है। साथ ही आप प्रॉम्प्ट ट्रीटमेंट करेंगे, अगर पेन वगैरह है तो एनाल्जेसिक्स दे लेंगे। आपके पास, अ, स्मॉल पॉक्स जो है वो पॉक्स वायरस की वजह से हो रहा है तो आप एंटीवायरल ड्रग्स दे लेंगे, ठीक है। अगर एंटीवायरल काम नहीं करती तो आप एंटीबायोटिक्स भी दे सकते हैं। थर्डली आपके पास आ जाती है जी टर्शरी ट्रीटमेंट। तो टर्शरी ट्रीटमेंट में आपने रिहेबिलिटेशन मेजर्स करनी है, यानी आपने आइसोलेशन करानी है पेशेंट को। नेक्स्ट हमारे पास आ जाती है जी मेनिंजोकोकल मेनिंजाइटिस। तो इसके अंदर क्या होता है, आपके पास हेडेक होगा, फीवर होगा, स्टिफनेस ऑफ नेक होगी। जब भी आपका सिनेरियो आएगा तो इसके अंदर स्टिफनेस ऑफ नेक का वर्ड आपको ज़रूर देखने में मिलेगा। नेक्स्ट आपके पास आ जाता है कि हमने इसको ट्रीट किस तरह से करना है, तो हमने इसके अंदर एंटीबायोटिक्स देनी होती है, जैसे कि पेनिसिलिन है, अ, उसके बाद आपके पास सेफ्ट्राइएक्सोन आ जाती है। साथ ही हम अगर लॉन्ग टर्म करें तो हम आइसोलेट कर देंगे पेशेंट को, रिफेम्पिसिन दे देंगे अगर कैरियर है, और अगर हमने कीमोप्रोफाइलैक्सिस करनी है तो सेफ्ट्राइऑक्सिन के साथ सिप्रोफ्लॉक्सासिन भी देंगे। मेनिंजोकोकल वैक्सीन भी हम दे सकते हैं जो पॉलीसेकेराइड वैक्सीन है, आपके पास कॉन्जुगेट वैक्सीन भी है, और ये आपके पास मोर देन या इक्वल टू टू ईयर्स के पेशेंट को देते हैं, छोटे बच्चों को आपने ये नहीं देनी। और ये आपके पास वैक्सीन सेफ है फॉर the pregnant women, तो आप प्रेग्नेंट वुमेन को भी ये दे सकते हैं। तो ये आपने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखने हैं। नेक्स्ट आपके पास आ जाती है जी इन्फ्लुएंजा। इन्फ्लुएंजा भी आपके पास एक इंपॉर्टेंट है। इन्फ्लुएंजा क्या होता है, ये नॉन करता है पेंडेमिक्स में, कॉज होता है by the influenza strain A. इसके अंदर आपके पास होता क्या है, फीवर हो जाता है, कफ हो जाती है, सोर थ्रोट हो जाता है, मसल पेन होती है, मिलेज होता है, नमूनिया हो जाता है, और ये रैपिडली स्प्रेड करता है due to short incubation period. अगर आपसे पूछें कि इन्फ्लुएंजा जो है वो रैपिडली स्प्रेड क्यों करता है, तो आपने बताना है कि उसका शॉर्ट इंक्यूबेशन पीरियड है, इसलिए वो जल्दी जल्दी स्प्रेड कर जाता है और एक पेंडेमिक के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। जैसे कि हमारे पास बर्ड फ्लू है वो एच फाइव एन वन की वजह से होता है। आपके पास स्वाइन फ्लू या जो सीजनल फ्लू है that is H one N one की वजह से, ठीक है। तो ये आपने ज़रूर याद रखने हैं। फर्दर हमारे पास आ जाती है इनकी prevention. First of all we have the primary, जिसमें हेल्थ प्रमोशन, हेल्थ प्रमोशन आ जाता है। तो हमने गुड वेंटिलेशन रखनी है ऑफ the public buildings, ठीक है। हमारी वेंटिलेशन अच्छी होगी तो हमें डिजीज़ जो है वो स्प्रेड कम होगा, क्योंकि ये कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं। साथ ही हमने ओवर क्राउडिंग से प्रिवेंट करना है, हमने क्राउडेड प्लेसेस से अवॉइड करना है। हमने इनकरेज करना है सफ़र को कि वो कवर करें अपने फेस को ड्यूरिंग the sneezing और कफिंग, क्योंकि ये ड्रॉपलेट से आपके पास स्प्रेड होती है। हमने उसको काउंसल करना है कि वो घर रहे जब उसको फर्स्ट साइन ऑफ इन्फ्लुएंजा आ जाए, और वो हैंड वॉश करे बार बार ताकि ये स्प्रेड ना हो।
आपके पास सेकंड आ जाती है जी स्पेसिफिक ट्रीटमेंट, जिसके अंदर आपने इम्यूनाइजेशन करनी है, आप किल्ड भी कर सकते हैं एंड लाइव भी कर सकते हैं। नेक्स्ट आपके पास आ जाती है सेकेंडरी प्रिवेंशन, जिसके अंदर आपने अर्ली डायग्नोसिस करना है, वो आप सीरोलॉजी के ज़रिए करते हैं, एच आई टेस्ट करवाते हैं। फर्दर आपके पास सेकेंडरी में आ जाती है जी प्रॉम्प्ट ट्रीटमेंट, जिसके अंदर आपने ड्रग्स देनी होती है, जिसके अंदर आपके पास आ जाती है जी ओस्टेला ओस्टेला मिवीर और ज़ेनामिवीर, ये आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दोनों आपको आनी चाहिए, these are important. उसके बाद आपके पास आ जाती है जी टर्शरी ट्रीटमेंट। टर्शरी के अंदर आपने रिहेबिलिटेशन करानी है, यानी उसको आइसोलेशन का बोलना है, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक हो गया। तो ये आपका इन्फ्लुएंजा की डिजीज़ थी। एज सच आपके सिनेरियो में मैंने इसको ज़्यादातर आते नहीं देखा, लेकिन ये बहुत कॉमन है, तो आपसे वाइवा में पूछी जा सकती है। नेक्स्ट ये आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन, ये आपके वाइवा क्वेश्चंस है, तो आपने इनको ज़रूर फोकस कर लेना है। वैक्सीन हम मीज़ल्स के आउटब्रेक में कौन सी देते हैं, तो आपने दो डोजेज़ देनी है। फर्स्ट डोज जो होगी वो आपके सिक्स से नाइन मंथ्स पे होगी और सेकंड डोज जो होगी वो एट नाइन मंथ होगी। तो ये आपने ज़रूर याद रखना है। और इनके दरमियान में गैप जो होना चाहिए that must be four weeks का गैप होना चाहिए बिटवीन टू डोजेज़। तो ये जब भी आपके पास मीज़ल्स का आउटब्रेक होए तो आपने ये वैक्सीन देनी है। नेक्स्ट आपके पास आ जाती है vaccination of measles in area having high incidence of measles and H I V. तो फर्स्ट डोज आपने सिक्स मंथ्स पे देनी है एंड टू एडिशनल डोजेज देनी है आपने, एक नाइन वीक पे और एक आपने ट्वेल्व से फिफ्टीन वीक पे। नेक्स्ट आपके पास उन्होंने पूछा है कि आउटब्रेक अगर आपके पास मीज़ल्स का हो जाता है तो हमने उसको कंट्रोल किस तरह से करना है। तो सबसे पहले तो आपने आइसोलेट करना है फॉर the seven days, ठीक है, ताकि उसका ऑनसेट हो जाए। रैश जब उसके ऑनसेट हो गया तो उसके बाद आपने सात दिन के लिए उसको आइसोलेट करना है। दूसरा ये है कि आप उसकी इम्यूनाइजेशन दे सकते हैं, ठीक है जी, आपने उसको इम्यूनाइजेशन करना है दो दिन के एक्सपोजर के अंदर अंदर, ठीक हो गया। तीसरा आप क्या करेंगे कि अगर वैक्सीनेशन जो है वो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है तो आप एंटीबॉडीज़ दे देंगे, यानी आप पैसिव इम्यूनिटी इम्यूनोग्लोबुलिन उस पेशेंट को दे देंगे। साथ ही आप क्या कर सकते हैं, प्रॉम्प्ट इम्यूनाइजेशन भी करा सकते हैं कि अभी जब आपके पास पेंडेमिक शुरू हुई है, आउटब्रेक शुरू हुआ है, तो आप उसके अंदर इम्यूनाइजेशन करना शुरू कर दें ताकि वो ज़्यादा स्प्रेड ना हो। तो ये आपका हो गया जी आउटब्रेक किस तरह से आपने उसको करना है। फर्दर आपके पास आ जाती है कि बीसीजी की वैक्सीन को हमने क्या करना है। तो बीसीजी की वैक्सीन जो है अगर तो आप किसी इन्फेंट में लगा रहे हैं तो विदाउट आपने ट्यूबरकुलिन टेस्ट जो है वो लगा देनी है, लेकिन अगर कोई आठ साल या उससे बड़ा बच्चा है तो उसको लगाने से पहले आपने ट्यूबरकुलिन टेस्ट परफॉर्म करना है, that is important. Tuberculin या मॉन्टक्स टेस्ट जो आपके पास होता है टीबी के लिए जो हम करते हैं, तो उसको किस तरह से परफॉर्म करना है, आपने आईडी जो है इंट्राडर्मली आपने इंजेक्ट करना है on the flexor side of the forearm पे प्यूरिफाइड प्रोटीन डेरिवेटिव के सोल्यूशन को, और then आपने वेट करना है फोर्टी एट से सेवेंटी टू आवर्स तक, ठीक है, सेवेंटी टू आवर्स तक आपने वेट करना है। पेशेंट को कहना है फोर्टी दो से तीन दिन बाद वो आपके पास दोबारा आए, then आपने लीजन की साइज़ को चेक करना है।
ये देखें जी, अगर आपके पास लीजन का साइज़ मोर देन और इक्वल टू फाइव मिलीमीटर होता है तो that is H I V positive, ठीक है, और ये एक्टिव टीबी पेशेंट है, साथ ही आपने इसका नोड्यूलर या फाइब्रोटिक चेंजेस भी होंगे एक्सरे के अंदर, तो इसमें ऑर्गन ट्रांसप्लांट होना है। फर्दर अगर आपके पास ये मोर देन या इक्वल टू टेन मिलीमीटर होता है तो ये आपके पास रिसेंट कोई अराइवल हुआ है, आपके पास कोई ये हाई प्रिवेलेंस कंट्रीज़ में से आया या H I we drug use की हैं उसने आपके पास, तो आपने इसको देख लेना है, फिर उसके मुताबिक आपने इसको ट्रीट करना है। फर्दर आपके पास आ जाता है जी, अगर मोर देन और इक्वल टू फिफ्टीन मिलीमीटर है तो पर्सन को कोई रिस्क नहीं है टीबी का। इधर देख लेते हैं, हम देखें जी हमने इंजेक्ट किया जी इंट्राडर्मली फ्लेक्सर साइड के ऊपर फोर आर्म के, आपके पास प्यूरिफाइड प्रोटीन डेरिवेटिव को जो हमारे पास 0.1 एम एल था, तो हमने वेट किया फॉर 48 टू 72 आवर्स और हमने then उस जो इंड्यूरेशन बनी है उसका डायमीटर चेक किया। अगर तो हमारे पास इंड्यूरेशन जो है वो एक्सीड करी है 10 मिलीमीटर या 1 सेंटीमीटर तक तो it is positive, और अगर लेस देन 6 मिलीमीटर है तो it is negative, और ये अगर इंड्यूरेशन बिटवीन 6 से 9 मिलीमीटर आती है तो that is doubtful condition, तो आपने इनको डाउटफुल कंडीशन को भी टीबी की तरह ही ट्रीट करना है। फर्दर फिर आपने उसका एक्सरे वगैरह करा के देख लेना है कि लंग्स में कैविटेशन वगैरह, फाइब्रोटिक नोड्यूलर चेंजेस वगैरह प्रेजेंट तो नहीं हैं। नेक्स्ट आपके पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, why Mantoux test is negative in H I V patient और हॉजकिंस डिजीज़, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है कि आपके पास इम्यून जो पर्सन का रिस्पॉन्स आता है वो उसके इम्यून सिस्टम का रिस्पॉन्स आता है, ले-, लेकिन आपकी हॉजकिन डिसीज़ और एच आई वी infection के अंदर आपका इम्यून सिस्टम जो होता है वो डिप्रेस हो गया होता है, डैमेज हो चुका होता है, तो वो रिस्पॉन्स ही नहीं देता, तो इसलिए मॉन्टॉक्स टेस्ट जो है वो नेगेटिव आता है in case of H I V और हॉजकिंस डिजीज़। अब हम किस तरह से डायग्नोज करेंगे टीबी को पर्सन में विद the H I V, क्योंकि मॉन्टॉक्स टेस्ट तो उसमें आया नहीं है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या कर सकते हैं, क्लिनिकल एग्जामिनेशन कर सकते हैं, साथ ही हम उसका स्पूटम कल्चर करा सकते हैं in the early stage of H I V. अगर तब भी डिफ़िकल्ट डायग्नोज हो जाए एडवांस स्टेज के अंदर, तो हमने उसके अंदर एग्जामिनेशन कर ली, क्लिनिकल एग्जामिनेशन, हमने स्पूटम कल्चर करा लिया, लेकिन हमारे पास स्पूटम कल्चर भी नेगेटिव आया और मॉन्टॉक्स टेस्ट भी नेगेटिव आया, तो हम उसका चे-, चेस्ट रेडियोग्राफ यानी एक्सरे करा लेंगे और हम उसके अंदर कैविटेशन वगैरह को देखेंगे। लेकिन ये आपके पास लेस यूज़फुल है क्योंकि आपके पास इस केस में बहुत लेस जो है कैविटेशंस मौजूद होंगी एडवांस स्टेज के अंदर, तो उसको डायग्नोज करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो हमारे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि टीबी के लिए हू की स्ट्रेटजीज़ क्या हैं, तो उनकी स्टॉप टीबी स्ट्रेटजी है, डॉट्स है और एंड टीबी स्ट्रेटजी है। उसके बाद एक मदर है जिसको टीबी है, तो क्या वो अपने बच्चे को फीड कर सकती है? तो यस, वो फीड कर सकती है। She should take chemoprophylaxis. उसके बाद आ जाता है कि एक वुमेन है वो सफ़र कर रही है टीबी से, तो she had a newborn child, तो अप्रोप्रिएट ऑप्शंस क्या होंगे for the newborn child, हम उसको किस तरह से प्रिवेंट कर सकते हैं, तो हम उसको डॉट्स, अ, जो है फॉर मदर स्टार्ट कर देंगे हम डॉट्स फॉर मदर यानी कीमोप्रोफाइलैक्सिस।
उसके साथ हम बीसीजी की वैक्सीन दे देंगे for the baby if tuberculin test is negative, और आइसोनाइजिड दे देंगे for the baby if the tuberculin test is positive. तो ये हम ज़रूर करेंगे। फर्दर आपके पास आ जाता है कि एक मदर है, उसको टीबी है और एचआईवी भी है, तो क्या वो अब अपने बच्चे को फीड करा सकती है? तो नहीं, अब वो फीड नहीं करा सकती। फर्दर आपके पास आता है कि ट्रीटमेंट ड्यूरेशन क्या होगी for the new cases of the TB. तो आपके पास इंटेंसिव फेज़ के अंदर दो मंथ्स है और आपके पास कॉन्टिन्यूएशन फेज़ के अंदर फोर मंथ्स हैं। फर्दर ट्रीटमेंट ड्यूरेशन और रीट्रीटमेंट केसेस क्या होगी? तो आपके पास इंटेंसिव फेज़ जो होगा वो थ्री मंथ्स और कॉन्टिन्यूएशन फेज़ जो होगा वो फाइव मंथ्स होगा। आपके पास एपिडेमोलॉजिकल ट्राइएड क्या होता है फॉर द टीबी, ये आपके पास शॉर्ट क्वेश्चन में कई बार आता है, तो आपने इसको अच्छे से देख लेना है। आपके पास, आपके पास जो ट्राइएड होता है ना, इस तरह से हम ट्राइएड बनाते हैं। उसके अंदर हम देखते हैं एजेंट क्या होगा, हम देखते हैं होस्ट क्या होगा और हम देखते हैं इन्वायरमेंट क्या होगा। तो आपके पास जो एजेंट होगा वो bacteria है, आपके पास जो होस्ट है वो ह्यूमन है, और जो आपके पास इन्वायरमेंट होगा तो वो आपके पास कोई भी ड्रॉपलेट की वजह से, poverty, over crowding, warm and humid environment की वजह से कॉज हो जाएगा टीबी। फर्दर आपके पास आ जाता है जी ट्राइएड ऑफ डिफ्थेरिया क्या है, तो अगेन हमने ट्राइएड बना लेना है। आपके पास एजेंट है, होस्ट है और आपके पास इन्वायरमेंट है। एजेंट में अगेन आपके पास bacteria आ गया, होस्ट में ह्यूमन आ गया, एंड इन्वायरमेंट में अगेन आपके पास ओवर क्राउडिंग है, विंटर सीजन है या ड्रॉपलेट है। फर्दर आपके पास आ गया मीजल्स का ट्राइएड। तो मीजल्स में देखें एजेंट क्या होगा, तो ये आपके पास वायरस है, ऑर्थोमिक्सो वायरस होगा। Then आपके पास होस्ट जो है वह ह्यूमन या चिल्ड्रन होंगे, और इन्वायरमेंट अगेन आपके पास पुअर सैनिटेशन है, पुअर हाउसिंग है, ओवर क्राउडिंग है। फर्दर आपके पास आ जाता है कि हमने एपिडेमोलॉजिकल फैक्टर्स जो रिस्पॉन्सिबल हैं फॉर द स्मॉल पॉक्स और डिजीज़ के इरेडिकेशन के लिए, तो हमारे पास एनिमल रिजर्वायर जो है वो नॉन नहीं है, अर्ली डायग्नोसिस फ्रॉम रैश कर सकते हैं, नो लॉन्ग टर्म कैरियर इसका है, हाईली इफेक्टिव वैक्सीन है, लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी है आफ्टर रिकवरी, उसके बाद इंटरनेशनल कॉरपोरेशन है। ठीक हो गया, तो ये इसके कुछ फैक्टर्स थे। Then आपके पास आ जाता है जी माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री, तो ये आपके पास लेप्रोसी कराता है। ये क्या करती है, ये आपकी स्किन को इफेक्ट कर देती है, पेरिफेरल नर्व्स को करती है और म्यूकोजा को करती है। लॉस ऑफ क्यूटेनियस सेंसेशन हो जाती है, लाइक आपके पास कोई लाइट टच करे तो आपको वो सेंसेशन नहीं फील होती। साथ ही आपके पास operational indicator is relapse rate. उसके बाद लेप्रोमिन टेस्ट हम इसकी स्क्रीनिंग के लिए करते हैं, क्लोज कॉन्टैक्ट की वजह से ये ट्रांसफ़र हो सकता है, और इसके अंदर हम बीसीजी वैक्सीन में भी given in the partial protection against leprosy. उसके बाद आपके पास आ जाता है कि पॉजिटिव शिक टेस्ट है और नेगेटिव स्वैब टेस्ट है, तो अब हमने क्या करना है, इंटरप्रेट क्या करना है। तो पॉजिटिव फॉर द डिफ्थेरिया है, टू कल्चर्स टेकन, हम दो कल्चर लेते हैं ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर और इट शुड बी नेगेटिव। अगर वो दोनों ही नेगेटिव आते हैं तो हम कहेंगे कि पेशेंट नेगेटिव है, और अगर जो है वो पॉजिटिव कोई भी एक आ जाता है तो हम उसको आइसोलेट कर देंगे।